ब्रिटेन की मिलिटरी इंटेलिजेंस है MI6 और पाकिस्तान की ISI ये दोनों मिलके इस मनिपूर में काम कर रहे हैं पत्रकार मौझे जो 1951 में 12% हो जाती है 2013 की जनगना में जिस नौर्थ इस्ट के अंदर हिंदू मेजॉरिटी था वो सो साल के बाद 2011 की जनगना में माइनॉरिटी में आ जाता है इम्यूनेशन की तसकरी चल रही है जो बर्मा से हतियार लाया जाया है चाइना की हेल्प से और जो आम्स की ट्रेनिंग देके वहाँ फोज तयार करी जा रही है ताकि तुम पूरे के पूरे मनिपूर को और पूरे के पूरे नौर्थ इस्ट को भारत से अलग कर दो जब इन तीनों मुद्धों के उपर बात होनी शुरू करी तो ये कंबाइंड इफेक्ट आया है जो आज आप देख रहे हो पत्रकारमा मनिपूर में जो कुछ हो रहा है उससे मोधी विरोध्यों को एक मौका मिल गया है और उनके लिए जैसे होली दिवाली जैसा माहौल हो गया है वो उससे मना रहा है कि मोधी सरकार के खिलाब चलिए इसी बाहने सही माहौल तयार हो रहा है लेकिन क्या मोधी सरकार मनेपुर को कंट्रोल करने में फेल हो गई या एक narrative बनाया जा रहा मोधी सरकार को बदनाव करने के लिए एक आदमी से हम समझने की कोशिश करते हैं हर्ष इनका नाम है हर्ष आपको बताएंगे कि मनेपुर में जो हो रहा है इसके पीछे क्या planning है मनिपुर के पूरे मनिपुर के मुद्दे पर बात होगी सरा आप एक मेरे को बात बताओ 1921 में आज जो लडाई हो रही है मनिपुर के आहलात क्या आज जब से बाजपा की सरकार है जब से बन गए जब से बन गए यह आहलात क्या भारत जब आजा दूए जब मनिपुर सिर था मनिपूर में कुकी नागा और मैती इन तीनों में कितना disturbance create किया हूँ था आप आपको पता है मैं जनता को आपके न्यूस के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि कुकी नागा और मैती ये तीन समुदाय मनिपूर के अंदर है 1960 का Land Reform Act ये कहता है कि जो मनिपूर की जोग्राफिकल आज जो जो जोग्राफिकल structure है मनिपूर का जो जिसमें 90% हिली एरिया आता है और 10% plain एरिया आता है उसके अंदर 90% एरिया पे मैती जमीन नहीं ले सकता according to 1960 Land Reformation Act लेकिन कुकी और नागा जो 90% हिल्स पे बसे हुए है वो मैती जगह पे जमीन ले सकते हैं और 90% इलाके पे जमीन ले सकते हैं सर ये क्या क्या equality है सविधान सबको equality की बात करते हो आप fundamental rights की बात करते हो equality of rights की बात करते हो क्या आपने equality दिया हुए 1960 से आप मुझे बताइए जो अख़बार ये चाप रहा है कि आज की date में मगरमज का वो चाप रहा है मैं उन उन एडिटर से और ये उन न्यूस पेपर के मालिकों से बात कहना चाहता हूं कि क्या आपने कभी 1960 से जो मैती फेस कर रहा था जो मैती हिंदू फेस कर रहे थे मैती वैशनव हिंदू जो फेस कर रहे थे क्या आपने अपने पत्रकारिता के माध्यम से वो परचारित करने की कोशिश करी नहीं करी सर एजेंडा है पूरा का पूरा 1921 में कुकी इसाईयों की जनसंख्या 2% थी जो 1951 में 12% हो जाती है 2023 में वो 41.2% हो जाते है सवाल यहां भी उठता है जो 1911 की जनगन्ना में जिस नौर्थीस्ट के अंदर हिंदू मेजॉरिटी था वो 100 साल के बाद 2011 की जनगन्ना में माइनौरिटी में आ जाता है सवाल वहां भी उठता है तीसरा काबा वैली जो मनिपूर के अंदर काबा वैली थी जहां पे चाई की खेती होती थी वो आपके अदर्निय श्री जवालना लहरू जी ने बर्मा को गिफ्ट में देती सवाल यहां भी उठता है जब मनिपूर के राजा बोधी चंदरी जी ने जवालना लहरू से 1949 में मर्ज करते टाइम जब वो इंडिया के अंदर मर्ज किया जा रहा था मनिपूर को जब उनको यह बात बोली कि यह जो मैती समूदा है इसको शिड्यूल ट्राइब का दर्जा दिया जाए और इसको हर्व अधिकार दिया जाए कि यह पूरे के पूरे स्टेट में कहीं भी लैंड ले सके तो आपने जब समिधान बनाया तो आपने 1949 के अंदर मैती हिंदू वैसनव से यह अधिकार छीन लिया सवाल यहाँ भी उठता है पिछले 75 सालों से वहाँ पे ड्रग का वैद दंदा हो रहा है बर्मा से वहाँ लोग बुलाये जा रहे हैं जंगलों में बसाये जा रहे हैं और वहाँ पे अफीम की खेती की जा रही है वहाँ पे हिरोईन की खेती की जा रही है वहाँ पौपी कल्टिवेशन किया जा रहा है बल्क में पूरे नौर्थीस को बरबाद किया जा रहा है सवाल वहाँ भी उठता है वहाँ इतने सालों से मैती समुदाई की लारियों के साथ बलतकार होते रहे मैती समुदाई की बच्चियों के साथ बच्चियों का हरान होता रहा उनके साथ बलतकार होते रहे और आपकी सरकारे और आप लोग चुपते तो सवाल यहां भी उठता है पत्रकार मौदे और तो और मैं आपको एक और चीज़ बताता हूं जिस नौर्थीस्ट की आप बात करते हो इस नौर्थीस्ट के बारे में एक टाइम पे पूरा का पूरा मैती समूदाय था जो हिंदू बहु संक्यक था वो आज मातर 10% एरिया में क्यों रहे और जब मैती समूदाय अपने हकी लड़ाई लड़ता है कुकी और नागा समूदाय को यह राइट दिया हुआ है कि आप मैती की जगह पर जमीन ले सकते हो पूरे मनीपूर में कहीं भी तो जन संक्या बढ़ेगी और जब उनकी जन संक्या बढ़ेगी तो वह कहां जाएंगे जब आप उनकी जगह पी जमीन ले लोगे तो तो यह तो नॉर्मल सा दर नॉर्मल सी प्रॉब्लम है यह तीन मुद्दे हैं जो कंबाइंड इफेक्ट डाल रहे हैं आज की डेट में पहला मुद्दा कि एन बिरेन सिंग जी का वो भाषन बाजपा के मुख्यमंत्री एन बिरेन सिंग जी का बार बार बोलूँगा रिपीट करके ताकि तुम्हारे पेट में दर दो एन बिरेन सिंग जी का जो भाषन फरवरी में उन्होंने दिया था कि हम नौर्थीस्ट को बरबाद नहीं होने देंगे नौर्थीज के यूथ को बरबाद नहीं होने देंगे हम जितने भी ड्रग ट्रेफिकिंग का दंदा यहां चल रहा है हम इसको बंद करवाएंगे प्लस उसके बाद जो मैती समुधाय को को शिड्यूल ट्राइब का दर्जा दिया जाना चाहिए कोट ने का कि येस शुड़ भी गिवन शिड्यूल ट्राइब स्टेटस और उनको लैंड रिफॉर्मेशन एक्ट के बाद उनको उनको पूरे मनिपूर में कहीं भी बसने और जमीन लेने की इजाजत है और तीसरा कि वहाँ पर जो आम्स हैं एम्यूनेशन की तसकरी चल रही है जो बर्मा से हतियार लाया जाया है चाइना की हेल्प से और जो आम्स की ट्रेनिंग देखें वहाँ फोज तयार करी जा रही है ताकि तुम पूरे के पूरे के पूरे नौर्थीस्ट को भारत से अलग कर दो जब इन तीनों मुद्धों के उपर बात होनी शुरू करी तो यह कंबाइंड एफेक्ट आया है जो आज आप देखने को पत्रकार माँद है और मैं एक चीज और बताना चाहता हूं जो जो लोग आज यह बात कर रहे हैं नै कि मनिपूर में देश की देश की वेशे से मैं उन लोगों की जानकारी के लिए बात बता देता हूं कि मनिपूर में आज से नहीं ये बिटेन के टाइम से चल रहा है जब बिटेन वाड़े यहां आये थे तो वो मनिपूर की क्लाइमेट को भाब चुके थे कि यहां एक फट्राइल लेंड है जहां किसी भी चीज की बहुत बल्क में खेती की जा सकती है तो उन्होंने यहां तेल मिला उनको यहां पर चाय पत्ती मिली तो उन्होंने यहां पर उसका व्यापार करने के लिए उन्होंने इस जबीन को कब जाने की सोचा और उसके बाद एक और एजन्टा जो ब्रिटेन का था कर देगा और अपना कबजा कर लेगा और वही इंडारेक्टली यहां करना चाहता है अन्य था यह जो डेमोग्राफी चेंज हुई है यह नहीं हुई होती और मैं एक और चीज़ बताता हूं और इसाईयों को जो वहां के ट्राइबल से हैं जो वहां की मूल जन जाती है उनको इसाईयों में कनवर्ट कर रहे हैं और उसके बाद उनसे हर वो काम करवा रहे हैं जो ब्रिटेन की MI6 चाहती है और जो पाकिस्तान की ISI चाहती है और जो चाहता है और जो बर्मा चाहता है ज 50,000 मंदिरों को पाकिस्तान में तोड़ा जा चुका है लेकिन बिटेन की संसद में ही आवाज कभी न्यूटी पत्रकार मौद है। 1960 में जब लैंड रिफॉर्मिशन एक्ट आये था, जब ये लोग चुप थे, जब वहां के रहने वाले तीन समुदाय जो वहां रहते हैं, कुकी, नागा और मैती समुदाय, उनके साथ जब पक्षपात हो रहा था, जब ये लोग चुप थे, 1990 से लेके 2023 तक बर्मा से इलिग उठाके देखोगे, पत्रकार मौथ है, अभी तो बीजेपी की सरकार रही है, उस से पहले यहां पर मैकसिमम टाइप, मज़ोरिटी जो रही है, कॉंग्रेस वामपंतियों की सरकारे रही है, जब हां पर इतने रेप होते थे, बच्चियों के साथ, माइनर्स के साथ रेप ह पहुते थे जो आम्स की तसकरी हुआ करती जो ड्रग सी तसकरी हुआ करती जब यह लोग क्यों शुपते यह लोग चूपते यह Lोग क्यों शान्त थे hypert एक जो लोग राश्ट्रवादी गति विदियों में राश्ट्र वी रोधी गति गीदिया चाहे कोई भी हो इसमें रेप के साथ साथ including drug trafficking, human trafficking, arms trafficking, आपकी चाहे वो NGO से funding देके missionaries को वहाँ बिठाया गया हो जबर्दस्ती conversion कराया गया हो और demography को बदला जा रहा हो जब वो लोग चुपते तो आज उनको पेट में आज आज उनको अगर पेट में दर्ध हो रहा है तो इ इल्कुल पत्रकार मौद है आप मुझे बताईए ना कितनी क्या मनिपूर स्टेट प्रेजेंट में भारत में सबसे ज्यादा drug trafficking मनिपूर स्टेट से होती है पॉपी कल्टीवेशन और ओपियम कल्टीवेशन आफीम की खेती में सबसे नंबर वन पे आता है मनिपूर जहां और उसके बाद यह खेती करवाई गई और उन्हें आफ की ट्रेइनिंग भी प्रोवाइड करते है वो चाइना के द्वारा फंडेड है जो बर्मा में जाके यह लोग आम्स ट्रेनिंग लेते हूं इनके पास आज की डेट में अगर आप चेक करोगे तो आज यह मैं नहीं तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि जो अपोजीशन ये सब गतिविदिया होते हुए चुप था वो आज नारी रक्षा की बात कर रहा है। अगेंस्ट लेना चीए और उसको नॉर्मल परिश्मेंट नहीं इंडिया गेट पर फासी होनी चीए जो ऐसा जगन में अपराद करें पत्रकार मोदें